Good morning friends, welcome back to the channel EnglishClassesforall. देखिए आज का passage है the benefits of early rising. इस English passage को हम वर्ड बाय वर्ड हिंदी में Translate करेंगे, इंपॉर्टेंट वर्ड्स को देखेंगे। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। फर्स्ट लाइन है जो कि इसका टॉपिक है the benefits of early rising. तो इसको हिंदी में क्या करेंगे, द बेनिफिट्स फ़ायदे और अर्ली राइजिंग जल्दी उठना। तो ये सेंटेंस आपका बन गया जल्दी उठने के फ़ायदे, जल्दी उठने के फ़ायदे। तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट वर्ड है फॉर्चुनेट। फॉर्चुनेट, फॉर्चुनेट का अर्थ होता है भाग्यशाली, भाग्यशाली। अब आगे सेंटेंस देखते हैं। Fortunate are those who have formed the habit of early rising. तो इसको हिंदी में हम Translate करेंगे तो ये बनेगा भाग्यशाली हैं, आर का हो गया है, इज एम आर जो होता है वो है होता है। भाग्यशाली हैं वो, वो दोज जिन्होंने, दोज होगा तो हो गया जिन्होंने, जिन्होंने, जिन्होंने आदत, those who have formed, who have formed आदत बना ली है, form the habit, who have formed the habit आदत बना ली है, आदत बना ली, हैबिट हो गया आपकी आदत, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है, आदत। ऑफ अर्ली राइजिंग जल्दी उठने की, जल्दी अर्ली राइजिंग जल्दी उठने की। तो वो बहुत भाग्यशाली हैं जिन्होंने आदत बना ली है जल्दी उठने की। एन अर्ली राइजर एक जल्दी उठने वाला, एन का अर्थ होता है एक, ठीक है, एन का अर्थ होता है एक, और एन लगा है, ए नहीं लगा है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर ई है, अ, अ है, अ, अर्ली, अर्ली का साउंड अ है, तो ए ई आई ओ यू, ठीक है, आपके वॉवल्स हैं, तो इसलिए ये आया, इसलिए एन लगा है। एक जल्दी उठने वाला, एक जल्दी उठने वाला, एक जल्दी उठने वाला has many advantages over the late riser. तो ये थोड़ा हमें चेंज करना पड़ेगा, इधर वाला नहीं आएगा, ये वाले हो जाएगा। तो एक जल्दी उठने वाले, क्योंकि ये जितने भी लोग हैं सबको कंपेयर कर रहा है, तो जितने लोग भी जल्दी उठते हैं वो सबको कंपेयर कर रहा है। किससे कंपेयर कर रहा है? लेट उठने वाले से, जो लेट राइजर है, जो लेट उठते हैं अब उनसे कंपेयर कर रहा है। तो एक जल्दी उठने वाले को है मैनी एडवांटेजेस, कई, मैनी का अर्थ होता है कई, और एडवांटेजेस आपका another important word is advantages, फ़ायदे, फ़ायदे। और एडवांटेजेस का एंटोनिम क्या होता है, उल्टा क्या होता है, डिसएडवांटेजेस, मतलब नुकसान। तो एडवांटेजेस फ़ायदे। ओवर द, ओवर द मतलब तुलना में, यहाँ पर ये एक तुलना कर रहा है, तुलना में बताया था ना किससे, अर्ली राइजर्स की तुलना लेट राइजर्स से कर रहा है। तो बता रहा है कि जो एक जल्दी उठने वाले जो होते हैं उनके, उनको कई फ़ायदे होते हैं तुलना में किससे, देर से उठने वाले से। देर, देखिए देर से उठने वाले से, ठीक है, उसके मुकाबले उनको बहुत फ़ायदे होते हैं। आगे बढ़ते हैं। In early morning nature is at its best. तो इन अर्ली मॉर्निंग बहुत सवेरे में, बहुत सवेरे में, नेचर का अर्थ होता है प्रकृति, प्रकृति है, है एट इट्स बेस्ट, अपने सर्वोत्तम पर होती है। बेस्ट मतलब सर्वोत्तम, अपने बेस्ट सर्वोत्तम पर होती है, इज एट इट्स बेस्ट होती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Early rising enables us, early rising अर्थात जल्दी उठना, इनेबल्स, देखिए जो वर्ड हम पढ़ चुके हैं, अर्ली राइजिंग पहले भी आ चुका है, तो बार बार लिख के हम उसको अपना टाइम थोड़ा हम सेव करेंगे। वीडियो अगर लंबी हो जाती है तो वो बहुत टाइम कंज्यूमिंग हो जाती है। ठीक है, अर्ली राइजिंग तो फिर भी एक बार लिख देते हैं आपके लिए, जल्दी उठना। Enables us, enables us, enables का अर्थ क्या होता है, सक्षम, सक्षम, इनेबल्स सक्षम। अगर इसका एंटोनिम, इसका अगर उल्टा आपको आता है लिखना, अगर इसका विपरीत शब्द, इनेबल्स का विपरीत शब्द आपको अगर आता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। इनेबल्स का अर्थ होता है सक्षम, सक्षम बनाती है। टू ब्रीथ, टू ब्रीथ मतलब, अ, लेना, अ, सांस लेना, ब्रीथ मतलब सांस लेना, फ्रेश, फ्रेश मॉर्निंग एयर, जो मॉर्निंग एयर है, जो सुबह की ताज़ा हवा है, उसको लेने में हमें सक्षम बनाती है। ठीक है, सक्षम बनाती है सुबह की ताज़ा हवा लेने के लिए।
सुबह की ताज़ा हवा लेने के लिए सक्षम बनाती है। एयर मतलब हवा, एंड और एंजॉय, एंजॉय करना, आनंद लेना, आनंद लेना। A variety of natural sights, variety विविध प्रकार की, वैरायटी विविध प्रकार की, नेचुरल प्राकृतिक, नेचुरल प्राकृतिक, साइट्स होता है दृश्य, और सुबह सुबह आपने देखा हो कई सारे अच्छे अच्छे प्राकृतिक दृश्य भी होते हैं। Which a late riser can't even dream of, which जो कि, अ एक, लेट राइजर मतलब देर से उठने वाला, देर से उठने वाला, कांट इवन ड्रीम ऑफ सपने में भी नहीं देख सकता, सपने में भी नहीं देख सकता, सपने में भी नहीं देख सकता। फिर आपका नेक्स्ट सेंटेंस है the early riser, early riser जल्दी उठने वाला, फाइंड्स टाइम जल्दी उठने वाला, जल्दी उठने वाला, फाइंड्स टाइम ढूंढ निकालता है, फाइंड्स टाइम ढूंढ निकालता है समय, ढूंढ निकाल, दिए पेन थोड़ा सा अटक रहा है, इसको चेंज कर लेते हैं। ढूंढ निकालता है समय, ढूंढ निकालता है समय, टू टेक, टू टेक निकालता है समय, टू टेक मतलब लेने के लिए, करने के लिए, लेने के, टू टेक सम एक्सरसाइज कुछ व्यायाम करने के लिए निकालता है समय, कुछ व्यायाम करने के लिए या कुछ व्यायाम लेने के लिए। इधर एक्सरसाइज का मतलब है व्यायाम। विच कीप्स हिम एक्टिव, जो कीप्स हिम रखती है एक्टिव, जो उसे सक्रिय रखती है। एक्टिव का मतलब होता है सक्रिय, जो उसे सक्रिय रखती है, until the evening. Until मतलब तक, अनटिल का अर्थ होता है तक, द इवनिंग शाम तक, आप कह सकते हो शाम तक। इवनिंग हो गया आपका, इवनिंग हो गया आपका शाम, तो जो उसे शाम तक एक्टिव सक्रिय रखती है। Early rising enables us to start our day's work early. Early rising तो जल्दी उठना, इनेबल्स अस ऊपर आया था अभी, इनेबल्स का अर्थ होता है सक्षम, और इसका जो एंटोनिम है आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। सक्षम, जल्दी उठना, सक्षम, अस इनेबल्स अस सक्षम बनाती है हमें, बनाती है हमें टू स्टार्ट शुरू करने, to start our day's work, सक्षम बनाती है हमें शुरू करने में, आर हमारा डेज वर्क दैनिक कार्य। आप जितना जल्दी उठेंगे उतना जल्दी आप अपना कार्य स्टार्ट कर सकते हैं, दैनिक कार्य। अर्ली मतलब जल्दी, आप जितना जल्दी उठेंगे आपका दैनिक कार्य उतना जल्दी स्टार्ट हो जाएगा। When the mind is, when जब, द माइंड मन, इज है, जब मन है फ्रेश ताज़ा, जब मन है ताज़ा, एंड और there is no, and there is no distraction और नहीं है कोई, और नहीं है कोई, देखिए डिस्ट्रैक्शन, डिस्ट्रैक्शन आपने अट्रैक्शन वर्ड सुना होगा, अट्रैक्शन, उसका एंटोनिम मतलब उल्टा है डिस्ट्रैक्शन। तो अट्रैक्शन अगर आकर्षण है तो डिस्ट्रैक्शन है आपका विकर्षण, विकर्षण। तो ताज़ा और नहीं है कोई विकर्षण। तो सुबह सुबह क्या होता है, आपका जो मन है वो ताज़ा होता है और कोई किसी प्रकार का डिस्ट्रैक्शन नहीं होता। आगे बढ़ते हैं। द अर्ली राइजर, जल्दी उठने, has no hurry to do his work. The early riser has no hurry to do his work. तो जल्दी उठने वाले को, जल्दी उठने वाले को नहीं है, हैज़ नो हरी नहीं है कोई जल्दी, हरी जल्दी, टू डू हिज वर्क अपना काम करने की, अपना काम करने की। He has sufficient time to do his work thoroughly. Thoroughly, thoroughly का क्या अर्थ होता है बताइए? थॉरोली का अर्थ होता है अच्छी तरह से। थॉरोली का अर्थ होता है अच्छी तरह से, अच्छी तरह, क्योंकि जो सेंटेंस के मुश्किल वर्ड्स आप समझ में आ जाएंगे तो सेंटेंस अपने आप में Translate हो जाएगा, Translate हो जाएगा। सफिशिएंट का अर्थ होता है पर्याप्त। ठीक, अब दोबारा पढ़ते हैं। He has sufficient time, तो क्या बन गया? उसके पास है पर्याप्त समय। To do his work, to do his work अपना कार्य करने के लिए, अपना कार्य करने के लिए उसके पास है पर्याप्त समय अपना कार्य करने के लिए, थॉरोली अच्छी तरह से। ठीक है। One who rises early, a one who rises early can go to bed early. ठीक है, जो जल्दी उठेगा, जो जल्दी उठेगा, उठेंगे, वह जल्दी, वह जल्दी बिस्तर पर जा सकता है। Can go to bed early, वह जल्दी बिस्तर पर जा सकता है। बिस्तर पर जा सकता है का अर्थार्थ है वह सो सकता है, जल्दी सो सकता है। एंड का अर्थ है और। Have a sound sleep at night. Sound का अर्थ यहाँ पर है अच्छी से, साउंड हेल्थ अच्छी सेहत, साउंड स्लीप अच्छी नींद। And have a, and have a मिलेगी, मतलब हैव ए मतलब मिलेगी, अच्छी स्लीप नींद, एट नाइट रात, रात को। तो दोस्तों हमारा आज का passage, हमारा आज का passage जिसका टॉपिक था the benefits of early rising, यहीं पर समाप्त हो गया है। I hope आपको ये पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.